भारत माताकी भारत माताकी भारत माताकी यवतमाल जीला तरपो पांडर कवडा नाटे तरपो समदीर दादाल बायको नावा प्रदान सेवकना जय सेवा आपला हीद इलाका मात्रु शक्तिना प्रतीक मन्ता इत्तिन जमा एरुन सब कोलावार दादा बायकलों इमेत मुख्य सेवकनेत राम राम जै शामा दादा इमुंग सबुंग भेटिल तना आनुंग खूप खुशिय दिन यवत माल जीला आणि परिसरे माईर मार बंजारा भाई बहनों मारो मनपुर्वग जै सेवालाल महरार्ष्य के राजपाल स्रिमान विद्यासागर राव राज के लोग पुरिय एवाम यशश्वी युवा मुख्यमंत्री स्रिमान देवेंद्र फड़नवीश केंद्र में मंत्री परिशत के मेरे साथी स्रिंदितीन जी स्रिमान हंसराज आहिर जी राज सरकार के मंत्री स्रिमान मदन यरावर जी मंच पर उपस्तित अन्य बहानुभाव और विशाल संख्या में हमें आसिरवाद देने के लिए आये हुए भाई और बहनों और विशेश रुप से बेंडो पांडर कवडा की इस भूमी से मैं संत सर्वलाल महराच मुखसाजी महराच जैसे अनेक संतों और महापुरुशों को नमन करता हूँ कुछ महने पहले इस छेत्र के आदिवासी युवाओं ने एवरेश पर विजय प्राप्त की थी दिल्ली मैं मुझे इन युवास साथियों से मिलने का आउसर भी मिला था उनके परिश्रम उनके सपनों के बारे में जानकर मुझे यवत मार चंदरपूर की उर्जा का सुखद अनुभव हुआ था इसी तरह यहां की कोलाम जन्जाती का स्वच्छता के प्रती जो आग्रह है उसका जिक्र मैंने अपने मन की बात कारकम में भी किया था चंदरपूर के युवाओं ने जिस तरह वहां के कीले को साप किया था उससे देश के अनेक युवाओं को ऐसे ही स्वच्छता अभियान की प्रेरणा मिली है तुम्ही विचार करी ता साल आज में पांडर कवड़ात का लो माज्या माता भगिनिना तर बेटा है चेज होते पांड बीस मार्ट दोजार चौदा रोजी सुद्धा मी दाबडिला अलो होतो तब मैंने चाई पर चर्चा की थी और देश की समस्याओं को दूर करने के निरंतर काम करने का वादा किया था बीते साड़े चार वरसे पूरी इम्यानदारी के साथ आपसे किया ये वादा निभाने का मैं प्रयास कर रहा हूँ आप लोगों को संतोस है मैं जो काम कर रहा हूँ उससे संतोस है मैं जो मेहनत कर रहा हूँ उससे संतोस है मैंने जो वादा किया उसके लिए जीजान से जुटा हूँ आप खुश है आपके आशिर्वाद है आपके आशिर्वाद बने रहेंगे आज भी पांडर कवडा के यवत मार के विकास से जुड़ी सैक्डो करोड की परियोजनाव का सिलान्यास और लोकारपण किया गया है इन में गरीबों के गर से जुड़े, सडकों से जुड़े, रेलिवे से जुड़े, रोजगार और स्वरोजगार से जुड़े, शिक्षा से जुड़े, अनेक प्रोजेक्ट हैं भाई और भेनों, विकास की इन सभी परियोजनाओं के बीच, मैं ये भी जानता हूँ, कि हम सभी किस गहरी बेदना से गुजर रहे हैं पुलवामा में, जो कुछ भी हुआ, उसको लेकर, आतंगवादियों के उस कृत्य को लेकर, आपके आक्रोश को मैं समझ सक रहा हूँ यहां महराष्ट के भी, यहां महराष्ट के भी, दो वीर सपुतों ने, देश की सेवा करते हुए, पुलवामा में, अपने प्राणों की आहूती दी है जिन परिवारों ने, अपने लाल को खोया है, उनकी पीड़ा, मैं बली भाती अनुबव कर सकता हूँ हम सभी की सम्मेदनाए, उनके साथ है भाई और भेनों, मैंने कल भी कहा है, और आज भी दोहरा रहा हूँ इन सहीदों का बलिदान व्यर्थ नहीं जाएगा आतं की संगठनों ने आतं के सरपरस्तों ने जो गुना किया है, वो चाहे जितना छिपने की कोशिश करें उन्हें सजा जुरूर दी जाएगी हम अपने सैनिकों अपने सुरक्षा बलों के पराक्रम पर गर्वी भी करते हैं, बरोसा भी करते हैं सैनिकों में और विशेश कर CRPF में जो गुसा है वो भी देश समझ रहा है और इसलिए सुरक्षा बलों को खुली छुड दे दी गई है साथियों एक ऐसा देश जो भारत के बटवारे के बाद अस्तित्व में आया जिसके हाँ आतंकवाद को पना दी जाती है जो आज दिवालिया होने की कगार पर खड़ा है वो आतंका दूसरा नाम बन चुका है मैं देश को फिर भरोसा देलाता हूँ धैरी रख ले अपने जवानों पर भरोसा रखिए पुलवामा के गुनहगारों को सजा कैसे दी जाएगी कहां दी जाएगी कब दी जाएगी कौन देगा किस प्रकार की सजा देगा यह सब यह हमारे जवान तै करेंगे साथ्यों आज अगर हम पूरी सुरक्षा के साथ अपने सपनों को पूरा कर पा रहे हैं देश का विकास कर पा रहे हैं तो उसके पीछे अंगिनत बलिदान है मैं पुलवामा के सहीदों को एक बार फिर नमन करता हूं साथियों देश की सुरक्षा के साथ ही देश की समर्द्धी के लिए भी हमारी सरकार पूरी तरह प्रतिबद है और इसलिए विकास की पंचधारा यानि बच्चों की पड़ाई युवां को कमाई बुजुर्गों को दवाई किसानों को सींचाई और जन्जन की सुनवाई पर बल दिया जा रहा है आज के लोकारपन और सिवान्यास इसी सोच का विस्तार है भाई और बहनों किसी भी छेत्र के विकास में कनेक्टिवीटी का बहुत बड़ा रोल होता है यवत मार की प्रगती भी यहां की सडकों और रेलिवे से सुनिश्चित होनी है इसी भावना के साथ थोड़ी देर पहले सडक से जुड़े करीब पांच सो करोड रुपिये के प्रोजेक्ट का सिलान्यास किया गया है इसके अलाबा पूने अजनी पूने हमसफर एक्सप्रेस को भी हरी जंडी दिखाई गई है ये ट्रेन, दौन, मनमार, भुसावार और बढ़ने रा होते हुए जाएगी इससे इन सभी जगवों के लोगों को भावत सुविधा होने वाली है साथियों सडक और रेल सुविधा के अलाबा यवतमार के साड़े 14,000 से दिक गरीब परिवारों ने आज अपने नए घर में प्रवेश भी किया है जिनको भी ये पक्के घर मिले है उनको मैं बहुत-बहुत शुब कामनाई देता हूँ अब पक्के घर है तो सपने भी पक्के होंगे साथियों केंद्र सरकार ने 2022 तक हर बेगर को पक्का घर देने का लक्ष रखा है और ये सरकार तेजी से अपने लक्ष की तरब बढ़ रही है जिन परिवारों को अब तक गर नहीं मिला है बेबी इस बात पे भरोसा करे ये मेरा बचन है 2022 के पहले हर परिवार को पक्का गर होगा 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 अब तक देश के गाउं और शहरों में डेड़ करोड गरीबों के घर बनाये जा चुके है पिछले चार वर्षों में महाराष्ट में भी लगभग दाई लाक गर बने है फड़न विजजी की सरकार ने भी पच्चास हजार से जादा घर बनवाए है यहां यवत माल में भी लगभग बारा हजार गरों पर काम चल रहा है भाई और भेनों प्रधान मंत्री आवास योजना के तहत जो गर बन रहे हैं यह गरिबों को आत्मविश्वाद तो देही रहे हैं साथ में हमारी बहनों के ससकती करण का भी साधन है जिस प्रकार यहां कि हमारी परमपराओं में बहनों को प्रात्मिक्ता दी जाती है माताएं परिवार और समाज को दिशा दिखाती है उसी प्रकार प्रधान मंत्री आवास योजना के तहट मिलने वाले गरों की रजिश्ट्री गर की महिला के नाम पर हो इसे प्रात्मिक्ता दी जा रही है भाईयों और भेनों महिला ससक्तिकर्ण को लेकर यवतमार देश के अग्रणी जीलों में है यवतमार सहीत पूरे महराष्ट में महिला बचद गट का एक बहुत बड़ा नेटवर्ग है हमारी सरकार ने महिला बचद गट को विस्तार भी दिया है और उनको शक्ती भी दी है इन समुहों को ग्रामिन अर्थिववस्त का आधार बनाने के लिए पहले की अपेच्छा धाई गुना जादा पैसा उपलब्द कराया गया है भाई और बहनों मुझे याद है कि पिछली बार जब मैं हाँ आया था तो शेतकरी समाज से लंबा समवाद किया था आज जब दो बार आपके बीच आया हूँ तो यह जानकर भी देना चाहता हूँ कि हाल के बजेट में शेतकरी समाज के साथ साथ जो हमारे गुमंतु समाज के लोग है पंजरा वगेर जो समाज है हमारे स्रमिक समाज है हमारे खेत मजदूर है इन सभी के लिए भी बहुत बड़ी योजनाओं का एलान किया गया है साथ योजना के तहट ऐसे किसान जिनके पांस पांच एकड से कम जमीन है उन सभी किसानों के बैंक खाते में हर बर्ष छे हजार रुपिये दिल्ली मैसे बारत सरकार की तरफ से जमा किये जाएंगे महरास्त्र के लगबग एक करोड पचीस लाग किसान परिवारों को इससे सीधा लाब मिलेगा ये पैसा दो-दो हजार रुपियों की तीन किस्त में सीधा आपके खाते में जमा हो जाएगा और एक बार नहीं ये हर वर्ष दिया जाएगा साथ्वाइस बजेट में सरकार ने गुमन्तों समुदायों के लिए भी एक बहुत बड़ा फैसला किया है ये वत्मार जिले में बहुत बड़ी संख्या में ऐसे परिवार हैं जो अपनी जीवन सहली और अन्य वज़ों से एक जगह पर नहीं रहते हैं इत्यास में पहली बार इस समुदायों का ख्याल सरकार ने किया है अब इन लोगों के लिए सरकार ने वेलफेर डेवलप्मेंट बॉर्ड बनाने का फैसला किया है ताकि सरकार के विकास के कारियों का लाप इन तक तेजी से पहुचे साथियों सडकों और घरों के निर्माण से जुड़े घरों में काम करने वाले रेडी ठेले वाले और संगडिक छेत्र के ऐसे करोड़ों परिवारों के लिए भी पहली बार एक बहुत बड़ी योजना हमने बनाई है प्रदान मंत्री स्रमयोगी मांदन योजना से पंदरा हजार रुपिय महना तक कमाने वाले कामगार साथियों को साथ वर्ष के बाद तीन हजार रुपिय की नियमित पैंशन सुनिश्चित हो पाएगी इसके लिए आउस्टन सो रुपिय का आउस्दान हर महने देना होगा इतना ही पैसा केंदर सरकार इन साथियों के पैंशन खाते में हर महने जमा करने वाली है भाई और बहनों सामा जी सुरक्षा के लिए प्रतिबत हमारी सरकार ने आदिवासी समाज के कल्यार से जुड़े बजेट में भी लगबग तीस प्रतिशत की बढोत्री की है इससे यवतमार सहीत महराश्टर के अनेक जिलों को लाब होने वाला है ये फैसला आदिवासी भाई बहनों के लिए भाजपा सरकार की निष्टा और उसकी प्रतिबद्दता का सबूत है साथियों जमीन हो जंगल की पैदावर हो पड़ाई लिखाई हो खेल से जुड़ी प्रतिबा हो हर स्तर पर आदिवासीों के कल्यान के लिए व्यापक प्रयास हो रहे हैं जन दन से लेकर बन दन योजना तक जन जातीय समुदाई के बहन भाईयों के लिए काम किया जा रहा है जन दन योजना के तहट बैंकों में लगबग हर परिवार के खाते खुलवाए गए हैं जिससे सरकार की हर मदद आपके खाते में सीधी मिलनी सुनिश्चित हुई है अब कोई भी बिचोलिया आपके पैसे पर डाका नहीं डाल सकता इसी तरह वनधन योजना के माध्यम से ये सुनिश्चित किया जा रहा है कि जंगल से जो आप उपज लेते हैं उसकी बहतर कीमत आपको मिल पाए जैसे कच्ची इमली की कीमत कम होती है लेकिन अगर उसको पैकेट में बेचा जाए या फिर चट्टी बना कर बेचा जाए तो ज़्यादा कीमत मिलती है साथियों आप ये भी जानते हैं कि वन उपज पर जो समर्थन मुल्य सरकार देती है उसमें बीते साड़े चार बर्स में तीन बार बडोतरी की गई है दिसंबर में ही 23 उपजों का समर्थन मुल्य बढ़ाया गया है इतना ही नहीं इस दवरान सरकार द्वारा MSP के दायरे में आने वाली फसलों को बढ़ाया गया है जहां साड़े चार बर्स पहले जंगल से मिलने वाली 10 उपजों पर MSP मिलता था अब वो संख्या बढ़ा कर करीब करीब 50 हो चुकी है साथियों बाजपा की सरकार ने आदिवास्चियों की कमाई को ही ध्यान में रखते हुए बाज से जुड़े एक कानून में बहुत बड़ा बढ़ाव भी किया है अब आप अपने खेत में भी बाज उगा सकते हैं और उसको बेच कर अपनी आई बढ़ा सकते हैं पहले ऐसा संबव नहीं था क्योंकि बाज को पेड की स्रेणी में रखा गया था सिरफ बाज की खेती कर पाएं इतना ही काम नहीं किया है इसको व्यापक बाजार मिले इसके लिए भी काम किया जा रहा है साथियों आदिवासी खेत्रों में सिख्षा से लेकर काउसल और रोजगार तक के अनेक प्रयास किये जा रहे है हमने जन जातिये खेत्रों में एक लब्यम मोडल स्कूल खोलने का व्यापक अभियान चलाया है इसके तहट बीस हजार से अधिक की आदिवासी आबादी वाले खेत्रों में स्कूल खोले जा रहे हैं आज ही यहाँ पर किनवट के एक लिए मोडल स्कूल के नए केमपस का लोकारपन भी किया गया है इस नए केमपस में चार सो से अधिक युवासाथी अपने भविश को संवार पाएंगे साथियों आदिवासी समाज के स्वास्त को लेकर भी व्यापक प्रव्यास देश में चल रहे हैं आज यवत मार के लिए तीन संस्थानों का लोकारपन और सिलान्यास किया गया है हमारे जनजातिये इलाकों में सिकल सेल की एक बिमारी बहुत सामान्य है विशेश तोर पर विदर्व में इस बिमारी की बहुत अधिक समस्या है हम बिमारी के इलाज के लिए बहतर चिकित सा सुविदा हो रिसर्च की सुविदा हो इसके लिए चंद्रपूर में रिसर्च से जुड़ा सेंटर स्थापित किया जा रहा है साथियों आदिवासी भाई बहनों को केंद्र सरकार की आयुश्मान भारत योजना का भी बड़ा लाब मिल रहा है इस योजना के तहट गंबीर बिमारी की स्थिती में गरीबों का पांच लाख रुपिय तक का इलाज सुनिस्षित हुआ है अभी कुछ दिर पहले ही मेरी आयुश्मान भारत के अनेक लाभारतियों से मुलाकाद भी हुई है उनके चहरे पर जो संतोस था वही आपके इस प्रधान सेवक का महनताना है साथियों भारत को खेल की महाशक्ति बनाने में आदिवासी नवजवानों का सामर्थय बहुत बड़ी भूमी का निभाता जा रहा है इसे समझते हुए ही आदिवासी खेत्रों में खेलों की सेवाओं सुविदाओं को और विस्तार दिया जा रहा है सरकार का विशेश द्यान डेड़ सो से अधीक आदिवासी बाहुले जिलों में खेल सुविदाओं के विकास पर है सरकार द्वारा ऐसे हर जुले को दो हजार बाईस तक पांच करोड रुपिय तक की सहायता का प्रावदान किया गया है साथियों इत्यास साक्षि रहा है कि देश की आदाजी से लेकर देश के विकास में आदिवासी नायकों का बहुत बड़ा योगदान रहा है भाजपा सरकार इस योगदान को सम्मान देने का काम भी कर रही है आज़ादी की लड़ाई में जिन आदिवासी बेटे बेटियों ने बलिदान दिया है उनकी याद में देश भर में समारकों का निरमाण हो रहा है भाई और बहनों देश की सुरक्षा महिला सजक्तिकरण आदिवासी कल्यान और विकास के दूसरे काम अगर आज इतनी तेजी से हो पा रहे हैं क्योंकि आपने साड़े चार बर्स पहले एक मजबूत सरकार के लिए बोट दिया था आज सरकार साफ नियत के साथ स्पस्ट नीती बना रही है तो आपके एक बोट के कारन संबभ हुआ है तब अगर आप इससे चुक जादे तो शायद हम वही के वही रह जाते विकास के इस विश्वास को आप और अधिक मजबूत करेंगे अपने इस पधान सेवक पर अपना आशिरवात बनाए रखेंगे इसी आगर के साथ एक बार फिर विकास की सभी परियोजनाओं के लिए मैं आपको बहुत बहुत बधाई देता हूँ मेरे साथ जरजोर से बोलिए भारत माता की भारत माता की भारत माता की भारत माता की बहुत बहुत धन्यवाद झाल, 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 झाल